Hello and welcome to Prayag Career Institute's English class. यह video main course of competitive English के लिए है। इस वीडियो में आजकल हम वर्ब चैप्टर पढ़ रहे हैं। इस चैप्टर में ऑक्सिलरी वर्ब्स का टॉपिक चल रहा है एंड ऑक्सिलरी वर्ब्स में आज का टॉपिक है कैन एंड कुड. तो रूल वन, कैन और कुड फॉर पावर, एबिलिटी और कैपेसिटी, यानी कैन का और कुड का प्रयोग अपने ताकत दिखाने, क्षमता दिखाने या योग्यता दिखाने, या एबिलिटी का मतलब योग्यता और कैपेसिटी का मतलब होता है क्षमता। तो अपनी ताकत दिखाने और अपनी योग्यता दिखाने और अपनी क्षमता दिखाने के लिए किया जाता है। मैं मैथ पढ़ा सकता हूँ, ये मेरी एबिलिटी है। मैं एक साथ चार पहलवान से लड़ सकता हूँ और चार पहलवान को कुश्ती में गिरा सकता हूँ, ये मेरी ताकत है। मैं मैथ्स पढ़ा सकता हूँ, ये मेरी योग्यता है। एंड uh, इस कमरे में बीस बच्चे बैठ सकते हैं, ये इसकी कैपेसिटी है। बोतल में एक लीटर या दो लीटर पानी आ सकता है, ये इसकी कैपेसिटी है। इस कंप्यूटर में आ, एक बार में पाँच सौ जीबी डाटा स्टोर हो सकता है, ये इसकी कैपेसिटी है। <clears throat> इस तरह से पावर, एबिलिटी और कैपेसिटी को दिखाने के लिए कैन और कुड का यूज होता है। जहां मे और माइट का यूज परमिशन लेने देने के लिए, संभावना के लिए और डाउट एक्सप्रेस करने के लिए हो रहा था और दूसरा उद्देश्य बताने के लिए हो रहा था, वहीं यहाँ पर अपनी सामर्थ्य बताने के लिए, यानी वहाँ हम पूछते हैं कि क्या आपकी आज्ञा है, परमिशन है। यहाँ हम कहते हैं कि मेरे अंदर इतनी क्षमता है कि मैं आंख से ही, आंख से देखने मात्र से आ, पूरा पेड़ जला सकता हूँ, यानी मेरे अंदर आंख से पेड़ जलाने की क्षमता है। मैं अगर क्रोध से देख लूंगा तो पेड़ जल जाएगा। तो ये क्या है, ये अपनी क्षमता या ताकत बताने के लिए हम इस तरह से कहते हैं। तो हम अंग्रेजी में कहेंगे I can, if I look angrily at the at this tree या at a tree, I can burn it with my eyes, ठीक है, या विद my anger, तो मैं उसको जला सकता हूँ। तो ये इस तरह से अपनी क्षमता का एहसास कराने के लिए हम किसी को कैन और कुड का प्रयोग करते हुए यूज करते हैं, सेंटेंस से अपनी बात कहते हैं। आइए पहला सेंटेंस, पहला रूल है can could expresses someone's power, ability और कैपेसिटी, यानी कैन और कुड किसी की क्षमता या पावर के विषय में को एक्सप्रेस करता है। The structure of such sentences is this, यानी इस तरह के सेंटेंसेस का जो स्ट्रक्चर होता है वो यह होता है। स्ट्रक्चर का मतलब यह है कि किसी सेंटेंस को लिखने में सबसे पहले क्या लिखा जाएगा, उसके बाद फिर किस प्रकार के शब्द आएँगे और उसके बाद फिर किस प्रकार के शब्द आएँगे या किस पैटर्न में शब्द आएँगे, यह इस बात की जानकारी है। इसका नक्शा देने के लिए जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं उसको हम स्ट्रक्चर कहते हैं। तो he can read, he can read यहाँ पर स्ट्रक्चर क्या है, सब्जेक्ट प्लस कैन, कैन के बाद फिर verb in the present tense. Verb in the present tense का मतलब होता है first form of the verb, subject plus can plus verb in the present tense. Verb in the present tense का मतलब है verb in the first form of the first form, verb in the first form. तो ही कैन रीड इंग्लिश, यहाँ रीड फर्स्ट फॉर्म में, ही कैन रीड इंग्लिश मतलब उस वह अंग्रेजी पढ़ सकता है, यानी कि उसके अंदर अंग्रेजी पढ़ने की योग्यता है। यू कैन प्ले यानी कि तुम खेल सकते हो, यानी कि तुम्हारे अंदर खेलने की शक्ति या सामर्थ्य है। यानी she can sing, she can sing means वह गीत गा सकती है या वह गा सकती है, यानी कि उसके पास गीत गाने का या संगीत का ज्ञान है, यानी कि वो उसके पास गीत गाने की योग्यता है या उसके पास गीत गाने की क्षमता है। इसके अगर नेगेटिव सेंटेंसेस बनाएँगे तो नेगेटिव सेंटेंसेस क्या हो जाएँगे, इनमें नॉट लगा देंगे तो नेगेटिव हो जाएगा। ही कैन नॉट या can't read, you can not या can't play, she can not या she can't sing. इस तरह से कैन के साथ नॉट लगा देने, लगा देने से ये नेगेटिव सेंटेंसेस हो जाते हैं। Third is subject plus could plus first form of the verb, means verb in the present tense. Verb in the present tense का मतलब क्या होता है, first form of the verb. तो अगर could is that past tense of can, मतलब कुड जो है वो कैन की पास्ट फॉर्म होता है। It expresses the idea that someone had, यह जो है ऐसा आइडिया एक्सप्रेस करता है दैट समवन हैड, जो किसी के पास था। द पावर, एबिलिटी और कैपेसिटी इन द पास्ट, मतलब कुछ ऐसे आइडिया को ये एक्सप्रेस करता है जिसमें कि पास्ट में किसी के पास ताकत थी या योग्यता थी या क्षमता थी, यह कहने के लिए। जैसे he could read, he could read के अगर हिंदी बनाएँगे तो हिंदी तो हो जाएगी वह पढ़ सका। You could read, you could play, you could play की हिंदी हो जाएगी वह खेल सका। एंड she could sing की हिंदी हो जाएगी वह गा सकी।
लेकिन इसका इंग्लिश मीनिंग करेंगे तो इंग्लिश मीनिंग हो जाएगा he could read. He could read means he was able to read. He was able to read मतलब he had the capacity या he had the ability to read, means he had so knowledge that because of that knowledge he was able, that knowledge made him able to read. मतलब उसके पास कोई ऐसी जानकारी या नॉलेज या ज्ञान था या शक्ति या क्षमता थी जिसके कारण वह पढ़ सकता था। You could play means you had power to play और you were able to play, यानी तुम खेलने में सक्षम थे, समर्थ थे। She could sing, she could sing means she had the power to sing, she had the ability to sing, तो she could sing यहाँ हो जाएगा। Fourth sentence is negative form. तो इसके जिस तरह से कैन में नॉट लगा करके कैन नॉट या कांट हो गया, उसी तरह से कुड का जो के साथ अगर हम नेगेटिव फॉर्म लगा दें, मतलब नॉट लगा देंगे तो वो उसकी नेगेटिव फॉर्म हो जाएगी। As for example he could not या फिर ही कुडंट, could not या फिर कुडंट ये कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म में हो गया। ही could not read यानी he was not able to read, यानी वह पढ़ नहीं सका, means he had no power to read या he had no ability to read, यानी उसके पास uh, पढ़ने की क्षमता या योग्यता नहीं थी। You could not play या you couldn't play, यानी तुम्हारे पास खेलने की क्षमता या योग्यता नहीं थी। She could not sing यानी वह गा नहीं सकी, यानी she did not have the power to sing और she did not have the knowledge how to sing, कैसे गाना गाया जाता है उसकी क्षमता नहीं थी, ये कहते हैं। या she was not able to sing, वह गाने की उसमें क्षमता नहीं थी, या फिर हम इस तरह से कहते हैं। Rule two, rule two can और can not. Can और can not में कैन और can not expresses the idea of a possibility being और not being there, मतलब कोई चीज हो भी सकती है और हो भी नहीं सकती है, तो इसका आइडिया देने के लिए कैन और can not के द्वारा इसका, इस आइडिया को एक्सप्रेस करने के लिए कैन और can not का यूज किया जाता है। It can rain today, मतलब संभावना, एक तरह से मे की तरह संभावना दिखाने या बताने के लिए। It can rain today, आज बारिश हो सकती है। It can not rain today, आज बारिश नहीं हो सकती, मतलब हो भी सकती है और हो भी नहीं सकती, इसका मीनिंग एक्सप्रेस करने के लिए। He can win the prize, यानी वह प्राइज जीत सकता है। He can not win the prize, वह प्राइज नहीं जीत सकता है। He can lose the game, वह हार सकता है। He can not, he can lose the game, वह हार सकता है। He can not lose the game, यानी वह हार नहीं सकता। तो संभावना है और संभावना नहीं है यह कहने के लिए ऐसे सेंटेंसेस का यूज, यानी उसमें सामर्थ्य है, कैन मतलब उसमें सामर्थ्य है, he can lose मतलब उसमें सामर्थ्य है लूज करने की, यानी कि जो जीतने के लिए ताकत चाहिए वो नहीं है, हारने के लिए जो क्षमता चाहिए वो है उसमें, इसका मतलब यह हुआ। Can, could, rule number 3, can, could are also used for taking or giving permission like may or might. In American English, can, could are more popular. America में परमिशन लेने और देने के लिए कैन और कुड का ज्यादा प्रयोग किया जाता है। एंड, uh, can, could का प्रयोग परमिशन लेने देने के लिए भी यूज किया जा सकता है मे और माइट की तरह। तो can I go now, तो इसका मतलब यहाँ पर हो गया कि अगर पूछा गया तो हाँ क्या मैं जा सकता हूँ, इसमें भी यूज किया जा सकता है। यस यू कैन गो, ये यानी can I go now permission मांगने के लिए, यस यू कैन गो ये परमिशन देने के लिए, नो यू कैन नॉट गो ये परमिशन किसके लिए, ये परमिशन ना देने के लिए। तो इस तरह से इनका प्रयोग भी यहाँ पर किया जा सकता है। रूल 4, कांट, कांट मतलब कैन नॉट की कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म हो गई। Can't expresses the sense of negation, यानी अगर हम कांट कहते हैं तो यानी कि वह निगेशन, यानी कि किसी काम को न करने का एक फीलिंग, आ, या सेंस या अर्थ होता है। You can't meet her means you are not allowed to meet her, means आप उस काम को नहीं कर सकते या करना नहीं चाहिए। You can not, you can not का ही contract form can't. You can't enter the premises मतलब you are not allowed to enter the premises, यानी कि प्रेमिसेस में एंटर करने के लिए आप अलाउड नहीं हैं। रूल 5, कैन और could for forming interrogative sentences. Can और कुड का यूज इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को फॉर्म करने के लिए भी किया जाता है। जैसे मे और माइट का किया जाता है उसी तरह से कैन और कुड का भी किया जाता है। कैन और could are also used for making interrogative sentences. Can और कुड का प्रयोग इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए भी किया जाता है। Their structure is can, could plus subject plus first form of the means verb in the present tense. Verb in the present tense का मतलब होता है first form of the verb. जैसे can you help me, can you help me means क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं, means do you have, uh, mind और do you have, do you agree to help me, can you help me मतलब। कैन अ हॉर्स स्विम यानी क्या घोड़ा दौड़ सकता है। कैन ही स्पीक फ्रेंच यानी क्या वह फ्रेंच बोल सकता है। तो इस तरह से क्या से शुरू होने वाले क्वेश्चंस को ट्रांसलेट करने या बनाने के लिए हम कैन से सेंटेंसेस पूछ सकते हैं।
Can plus subject plus first form of the verb के स्ट्रक्चर से। Could is used for extreme courtesy, यानी जिस तरह से मे का, माइट का यूज कर्टसी दिखाने के लिए और हेजिटेशन दिखाने के लिए होता है, उसी तरह से कुड का प्रयोग भी माइट की जगह पर या माइट की तरह कर्टसी दिखाने के लिए होता है, यानी कि विनम्रता दिखाने के लिए किया जाता है। Could you lend me your pen, इसका मतलब है कि मैं विनम्रता से आपसे पूछ रहा हूं कि क्या आप अपना पेन मुझे उधार दे सकते हैं। Could you give me a lift by your car, यानी क्या आप अपनी कार से मुझे लिफ्ट दे सकते हैं, या मेरा विनम्रता पूर्वक आग्रह है, यानी मैं काफी हेजिटेटेड स्थिति में मैं पूछ रहा हूं, मेरा विनम्रता पूर्वक आपसे निवेदन है कि क्या आप मुझे अपनी कार में लिफ्ट दे सकते हैं। रूल सिक्स, कैन और could in indirect speech. Can और कुड का प्रयोग इन इनडायरेक्ट स्पीच में भी हो सकता है, यानी होता है। कैसे होता है? जैसे मे का माइट में होता है, उसी तरह से कैन को हम कुड में इनडायरेक्ट स्पीच में हम चेंज कर देते हैं। Can becomes could in indirect narration when the reporting verb is in past tense. जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में होती है तो कैन को कुड में चेंज कर देते हैं, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करते समय। As for example, he asked me can you help me, तो ये डायरेक्ट है। इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो सेंटेंस होता है उसको हम कहते हैं reported speech and inverted comma के बाहर जो होता है उसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। तो he asked me reporting verb है जो कि पास्ट में है, and can you help me ये रिपोर्टेड स्पीच है जो कि प्रेजेंट में है। तो इसलिए ही आस्क्ड मी इफ, चूंकि जो सेंटेंसेस इंट्रोगेटिव होते हैं या ऑक्सिलरी वर्ब से शुरू होते हैं तो उनका जो इनडायरेक्ट होता है वो इफ से शुरू होता है, इफ या वेदर से, और ये इन्वर्टेड कॉमास हटा दिए जाते हैं। तो ही आस्क्ड मी इफ, ठीक है, and I could help him, तो कैन को किसमें इफ लगा करके सेंटेंस को सिंपल बना दिया जाता है। तो सिंपल को सेंटेंस को सिंपल बना दिया गया है, लेकिन सेंटेंस को सिंपल बनाते हुए भी कैन की जगह पर क्या लिखा गया है, कुड लिखा गया है। कुड इसलिए लिखा गया है क्योंकि ही आस्क्ड ये रिपोर्टिंग वर्ब है और ये किसमें है, पास्ट में है। रिपोर्टिंग वर्ब के पास्ट में होने के कारण रिपोर्टेड स्पीच के कैन को कुड में चेंज किया गया है। He asked me if I could help him, यह सेंटेंस हो गया है finally. He said I can not go there, I can not go there, he said I can not go there, ये डायरेक्ट स्पीच हो गया। इसमें भी देखिए he said reporting verb है, I can not go there ये रिपोर्टेड स्पीच है। ऊपर लिखा हुआ है कि जब रिपोर्टिंग स्पीच या रिपोर्टिंग सेंटेंस या वर्ब पास्ट में होता है तो रिपोर्टेड स्पीच की कैन को कुड में चेंज कर देते हैं इनडायरेक्ट में बदलते समय, इनडायरेक्ट स्पीच में बदलते समय। तो यहाँ क्या हो गया, he said that he could not go there. तो यहाँ रिपोर्टिंग वर्ब चूँकि पास्ट में है इसलिए दैट यहाँ चूँकि ये सब्जेक्ट से स्टार्ट हुआ ये सेंटेंस, तो सब्जेक्ट से स्टार्ट होने पर यहाँ दैट लगा दिया, इन्वर्टेड कॉमा हटा दिया, एंड I को ही में चेंज अकॉर्डिंग टू रूल हो गया, और कैन नॉट किसमें चेंज हो गया, कैन नॉट कुड नॉट में चेंज हो गया, कुड नॉट गो देयर, ये इनडायरेक्ट स्पीच हो गया इसका। Now is rule 7, can have plus past participle. Can have plus past participle का मतलब है can have plus third form of the verb. तो यह किस लिए यूज किया जाता है? This structure expresses the idea of a possibility और uncertainty about an action to have been done in the past. This structure expresses the idea of a possibility. ये जो स्ट्रक्चर है वो पॉसिबिलिटी का आइडिया एक्सप्रेस करने के लिए यूज किया जाता है, और अनसर्टनटी या फिर अनिश्चितता को एक्सप्रेस करने के लिए, about an action to have been done in the past, मतलब कोई कोई एक्शन जो कि पास्ट में आ, हो सकता था या किया जा सकता था, उसको एक्सप्रेस करने के लिए यह स्ट्रक्चर यूज किया आ, जाता है। Can have has the same sense as may have, जो मे हैव का सेंस होता है वही यहाँ पर कैन हैव का सेंस होता है। Its structure is subject plus can have plus past participle. इसका जो स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर मतलब जो पैटर्न होता है जिसके बाद जो शब्द आना चाहिए, ये जो समझ होती है ये होती है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद कैन हैव, कैन हैव के बाद पास्ट पार्टिसिपल लिखा जाना चाहिए। पास्ट पार्टिसिपल का मतलब है कि यहाँ third form of the verb आनी चाहिए। तो वही यहाँ पर क्या है, वही यहाँ पर आई है। अब यहाँ पर देखिए इसका अर्थ क्या है, इसका अर्थ है he can have reached by now. He can have reached by now का मतलब है he may have reached by now, यानी शायद वह अब तक पहुँच चुका हो, यानी he may have reached by now यानी शायद वो अब तक वह पहुँच चुका हो। Has also the same meaning, मतलब इसका भी वही मीनिंग होता है जो कैन हैव का होता है, या कैन हैव रीच्ड का वही मीनिंग है जो मे हैव रीच्ड का अर्थ है, यानी इसका अर्थ हो गया शायद वह पहुँच चुका हो। इसी तरह से सेकंड सेंटेंस है he can have heard the news. He can have heard the news मतलब शायद उसने समाचार सुन लिया हो या शायद वह समाचार सुन चुका हो। इसी तरह से he can have sold the horse, यानी शायद वह घोड़ा बेच चुका हो या शायद उसने घोड़ा बेच दिया हो। यह सेंटेंस इसका या मीनिंग इसका यहाँ पर है ही कैन हैव सोल्ड का।
Then is could have plus past participle या परफेक्ट इन्फिनेटिव, दोनों का मतलब एक ही होता है। Could have plus past participle का मतलब है have plus third form of the verb, और परफेक्ट इन्फिनेटिव का भी मतलब होता है have plus third form of the verb. तो ये दोनों का मतलब एक ही है। Sentences of this structure show that someone और something had the power और ability to do a certain work but still he could not do it. यहाँ सेंटेंसेस ऑफ दिस स्ट्रक्चर, यानी इस स्ट्रक्चर के जो सेंटेंसेस होते हैं, शो that ये दिखाते हैं कि समन और समथिंग हैड द पावर, कि किसी व्यक्ति में कोई सामर्थ्य थी, पावर और एबिलिटी या फिर कोई योग्यता थी, to do a certain work, किसी निश्चित काम को करने की योग्यता थी, but still he could not do it, लेकिन फिर भी वह उसको कर नहीं सका। जैसे for example he could have passed the examination, यानी वह एग्जामिनेशन पास कर सकता था, यानी वह परीक्षा पास कर सकता था, यानी बट ही कुड नॉट, लेकिन उसने की नहीं या कर नहीं सका, की नहीं मतलब उसने इंटरेस्ट नहीं लिया या कर नहीं सका, लेकिन कर सकता था अगर वह चाहता। Second sentence, you could have reached in time. You could have reached in time का मतलब हुआ कि तुम समय से पहुँच सकते थे, यानी तुमने वहाँ समय से पहुँचने में इंटरेस्ट नहीं लिया। But could not, but could not मतलब इसमें, इसी में, इसमें इसका अर्थ स्पष्ट होता है, you could have reached in time, यानी तुम टाइम से पहुँच सकते थे, यानी लेकिन तुमने पहुँचने का पूरा उसका, अ, कोशिश नहीं की, यानी तुम पहुँचे नहीं। Third, he could have avoided the accident, यानी वह एक्सीडेंट को अवॉइड कर सकता था, यानी उसने एक्सीडेंट को अवॉइड करने में इंटरेस्ट नहीं दिखाया। Rule 9, can in the negative sense. Can in the negative sense, negative sense में क्या होता है? Can is used in negative as can not, can not की तरह यूज किया जाता है, और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस और इंट्रोगेटिव में यूज किया जाता है कैन का। But may is used in affirmative sentences only, लेकिन मे का यूज इसमें, अ, मतलब नेगेटिव सेंटेंस में नहीं या सेंस में नहीं किया जाता है। कैन ही कम तो मे ही कम, मे ही कम, ऐसे ये गलत है। ऐसे कैसे गलत है कि कैन ही कम जो है वो एक इंफॉर्मेशन मतलब इंट्रोगेटिव फॉर्म में नहीं, मे ही कम अगर हम कहें कि इससे हम परमिशन मांग रहे हैं तो ऐसे तो हम कह सकते हैं may I come in, may he come in, ऐसे तो हो सकता है, लेकिन परमिशन मांगने के लिए। लेकिन हम मे ही कम, मे ही कम मतलब मैं आपसे या किसी व्यक्ति से पूछूँ कि क्या उसके आने की संभावना है, तो इस तरह से अगर मैं किसी व्यक्ति से पूछता हूँ और उस संभावना के लिए कहता हूँ मे ही कम, तब क्या है, तब ये सेंटेंस रॉन्ग है। ऐसी संभावना के लिए हमको हमेशा यही कहना चाहिए can he come today, can he come now, can he do this work, इसी तरह से। यानी किसी से हम कोई इंट्रोगेटिव फॉर्म में अगर हम किसी सेंटेंस को हम उसमें मतलब परमिशन लेने के लिए इंट्रोगेटिव फॉर्म में पूछ जरूर रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ परमिशन के लिए, यानी कि परमिशन के लिए अगर आप मे का यूज इंट्रोगेटिव सेंस में कर रहे हैं देन इट इज ओके। दूसरे प्रकार की इंफॉर्मेशन मांगने के लिए may the train come on time, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, मैं आपसे परमिशन मांग रहा हूं कि may the train come now on the platform, तो ये ठीक है, लेकिन अगर मैं जानकारी लेने के लिए कि क्या आ सकती है, मतलब संभावना है टाइम से आने की, प्लेटफॉर्म पर आने की, तो इस तरह से अगर हम वही सेंटेंस बोलेंगे तो गलत हो जाएगा। तो इस तरह से नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस केवल कैन से ही बनाए जाते हैं। No he can not come, तो may not come is wrong. यहाँ पर no he can not come की जगह no he may not come अगर कहेंगे ऐसे ही आ, मतलब नेगेटिव सेंस में तो गलत है। परमिशन देने के लिए कहेंगे तो ठीक है। ही मे कम, ठीक है, तो ही मे कम कहा जा सकता है। Can this happen, no this can not happen, ये कहा जा सकता है। अब मे दिस हैपन ऐसे नहीं कहा जा सकता, या no this may not happen ऐसे नहीं कहा जा सकता है। तो ये जो सेंटेंसेस थे ये कैन और कुड के विषय में हमने सीखा। इन केस अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई चीज़ जानना सुनना समझना या कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो Prayag career institute 2021 at the rate of Gmail dot com पर आप अपना क्वेश्चन भेज करके अपनी कोई बात कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में लिखकर भी आप अपनी बात कर सकते हैं। Thank you for today and bye bye.